हेलो बच्चों, welcome back to your channel knowledge is power. तो अभी हम क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करेंगे, exercise 5.2 chapter 5। Okay, so let's start it. So ये आपके सामने क्वेश्चन नंबर थ्री है, छोटा सा क्वेश्चन है, तो इसको अभी सॉल्व करते हैं। तो इसमें क्या दिया है, in the adjoining figure P parallel to Q, ये दोनों पैरेलल है। ओके, ये दोनों पैरेलल है। Find the unknown angles. Unknown angles मतलब आपको A B C D E F, okay, A B C D E F, ये पांच छह angles को आपको फाइंड आउट करना है। ओके, सिर्फ उसको फाइंड आउट करने के लिए बोला है, बाकी कुछ बोला नहीं है। तो ए एंगल कितना है, ये आपका एक ही एंगल दिया है 125। ये कैसे फाइंड आउट होगा मैं आपको बता देता हूँ। तो ये आपका 125 दिया है, ठीक है। तो ये जो साइड एंगल है ये आपका कितना होगा, ये भी आपका 125 होगा, क्योंकि ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है और इसलिए 125 होगा, क्योंकि ये दोनों पैरेलल है और ये आपका ट्रांसवर्सल है। तो दूसरा चीज क्या आता है आपका ऑल्टरनेट इंटीरियर angles, ये जो दो 125 and A, this is called alternate interior, sorry alternate interior नहीं है, is the interior angles lying on the interior angles on the same side of the transversal. It is the interior angle uh, on the same side of the transversal. और ये सप्लीमेंट्री होता है, मतलब इन दोनों को मिलाओगे तो 180 डिग्री बनता है। तो एक जब 125 है तो दूसरा कितना होगा, दूसरा आपका 55 होगा, यानी कि 180 माइनस 125। ओके, तो कितना बनता है, 180 से 125 माइनस करने से आपका बनेगा 55। ओके, 55, ये ए एंगल जो है वो 55 हो गया। अभी नेक्स्ट चलते हैं एंगल बी में। तो बी एंगल कितना होगा, ये 125 है तो ये भी 125 होगा। क्यों होगा, इट्स अ कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ये 125 और ये आपका कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है, इसलिए ये 125 ही होगा, ठीक है। तो एंगल बी इज 125 डिग्री, ठीक है। ये सब डिग्री आप लिखना है, ठीक है। तो बी भी हो गया। लेट्स चल, चलते हैं अभी सी को। अभी ए एंगल आपको मिल गया है 55 डिग्री, ओके, ए एंगल मिल गया है आपका 55 डिग्री, तो सी एंगल भी 55 होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये आपका कौन सा एंगल है? ये आपका वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है, ठीक है, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। जब दो लाइन क्रॉस करते हैं तो ऑपोजिट angles को बोलते हैं वर्टिकली ऑपोजिट angles, और वो दोनों का मेजरमेंट सेम होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं अब डी में। डी कौन सा है? ये डी है, ठीक है। डी कितना होगा? ये आपको इजीली फाइंड आउट हो जाएगा क्योंकि ये आपका एडजेसेंट एंगल है। ए और डी दोनों एडजेसेंट एंगल है, इस हिसाब से कर सकते हैं, नहीं तो आपका आ, दूसरा है करस्पॉन्डिंग एंगल। ये 125 जो है और डी दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल है, तो इस हिसाब से भी 125 ये बन जाता है। तो डी कितना बन गया? 125, क्योंकि ये इस 125 का करस्पॉन्डिंग एंगल है। दूसरा है ई, करस्पॉन्डिंग एंगल हमेशा सेम होता है। ई कौन सी है? ये आपका ई है, ठीक है। अब ए और ई दोनों क्या है? करस्पॉन्डिंग एंगल है, ये आपका ऑलरेडी मिल गया है 55, तो दैट मीन्स ये भी आपका ई भी 55 ही होगा। तो एफ, एफ कितना होगा? ई और एफ दोनों वर्टिकली ऑपोजिट एंगल से, तो ये 55 है तो ये भी 55 ही होगा, ठीक है। Vertically opposite angles are same, okay. So ये आपका ANSWER मिल गया, सारे का सारे angles आपका मैंने बता दिया, ठीक है। तो इस चीज को आप ध्यान रखिए किस किस रूल के अगेंस्ट में ये चीज बताया जा रहा है और इस angles को क्या बोलते हैं, ठीक है। जैसे वर्टिकली ऑपोजिट angles है, इंटीरियर angles है, एक्सटीरियर angles है, ये सब चीजें आप ध्यान रखिए, एक बार याद रख लेंगे तो ये रूल्स हमेशा के लिए आपको याद रह जाएगा। सो थैंक यू, आज के लिए इतना ही। और इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों को जरूर बताइए। Thank you, stay tuned.